अभी हाल ही में जो हमारे उपराष्ट्रपति हैं, जिनका नाम जगदीप धनखड़ है, और इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे, इन्हें राज्यसभा का सभापति चुना गया है। और राज्यसभा की बात करते हैं तो आपको मालूम होना चाहिए कि संसद का भाग है आपका राज्यसभा। और अनुच्छेद अगर आप लोग उन्यासी को पढ़ेंगे तो संसद के गठन की बात कही गई है, और इसी में अनुच्छेद 80 है आपका, जिसमें राज्यसभा की संरचना की बात कही गई है। और राज्यसभा की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन में इसकी स्थापना हुई थी और इसमें अधिकतम सदस्यों की बात करें तो 250 सदस्य होते हैं, और जिसमें से आप देखते हैं कि 238 सदस्यों का चुनाव आपकी विधायकों के द्वारा होता है और 12 सदस्य नॉमिनेट होते हैं, मनोनीत होते हैं राष्ट्रपति के साथ के द्वारा। अभी वर्तमान में कितनी संख्या है? 245 है राज्यसभा में, जिसमें आप देखेंगे 233 सदस्यों का चुनाव आपके विधायकों के द्वारा, जिन विधायकों का आप लोग चुनाव करते हैं ना, वही करते हैं, और 12 सदस्यों को मनोनीत किया गया है राष्ट्रपति के द्वारा। ठीक है, और राष्ट्रपति की अगर हम लोग बात करें तो आपको मालूम होगा कि संविधान का आप लोग अनुच्छेद तिरसठ पढ़िए, संविधान का भाग 5 में आप लोग जाएंगे और अनुच्छेद तिरसठ में जाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा भारत का एक उपराष्ट्रपति की बात कही गई है। ठीक है, और जगदीप धनखड़ पहले आप लोगों को मालूम होगा कि पश्चिम बंगाल के राष्ट्र क्या राज्यपाल थे, और उसके बाद आप देखिए ये उपराष्ट्रपति बने हैं, और कहते हैं कि इन्हें पश्चिम बंगाल में जो उन्होंने काम किया है उसका इनाम मिला है बीजेपी की तरफ से, भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। हाल ही में जगदीप धनखड़ को राज्यसभा के सभापति के रूप में चुना गया है। और उपराष्ट्रपति की बात करें तो राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है, और राज्यसभा के सभापति के रूप में उपराष्ट्रपति सदन की प्रतिष्ठा और सम्मान का निर्विरोध संरक्षक होता है। एक बात और आप लोगों को बता दूं कि जो राज्यसभा का सभापति होता है, यानी कि राज्यसभा का अध्यक्ष होता है, वो उपराष्ट्रपति होता है, लेकिन उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है। और इसके अलग आप लोग अगर lok sabha में जाएं तो आप देखेंगे lok sabha का जो अध्यक्ष होता है ना, वो लोकसभा सदस्यों में से ही होता है और लोकसभा सदस्य ही उसका चुनाव करते हैं। तो इन दोनों में फर्क जरूर याद रखिएगा, आपसे क्वेश्चन इस तरह का पूछ लेता है, क्या राज्यसभा का जो सभापति है ये राज्यसभा का सदस्य होता है? तो बिल्कुल नहीं होता है। ठीक है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि उपराष्ट्रपति का चुनाव राज्यसभा के और लोकसभा के सदस्यों के द्वारा किया जाता है।
अगर संवैधानिक स्थिति की बात करें तो अनुच्छेद चौसठ उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष है और लाभ का कोई अन्य पद धारण नहीं करेगा। संविधान के अनुच्छेद नवासी में सभापति भारत के उपराष्ट्रपति और राज्य के उपसभापति का प्रावधान किया गया है। और देखिए राज्यसभा का जो उपसभापति होता है वो जरूर आप देखिए राज्यसभा का सभापति हो, राज्यसभा का सदस्य होता है उपसभापति। अगर इसकी शक्तियों की बात करें तो राज्यसभा के सभापति या इसे आप लोग अध्यक्ष कह सकते हैं, राज्यसभा का अध्यक्ष भी कह सकते हैं। तो राज्यसभा के सभापति को कोरम गणपूर्ति ना होने की स्थिति में सदन को स्थगित करने या उसकी बैठक स्थगित करने का अधिकार होता है। किसके पास? उपराष्ट्रपति के पास, यानी कि सभापति के पास। संविधान के अनुच्छेद, संविधान की दसवीं अनुसूची सभापति को दल बदल के आधार पर राज्यसभा के सदस्य की अयोग्यता के प्रश्न का निर्धारण करने का अधिकार भी देता है। सदन में विशेष अधिकार हनन का प्रश्न उठाने के लिए सभापति की सहमति आवश्यक होती है। संसदीय समितियां चाहे वह सभापति द्वारा गठित हों या सदन द्वारा, सभापति के निर्देशन में काम करती हैं। वह सदस्यों को विभिन्न स्थायी समितियों और विभाग संबंधी संसदीय समितियों में नामित करता है। वह कार्य मंत्रणा समिति, नियम समिति और सामान्य प्रयोजन समिति के अध्यक्ष हैं। कौन? सभापति। और जहां तक सदन में या उससे संबंधित मामले का संबंध है तो संविधान और नियमों की व्याख्या करना सभापति का कर्तव्य है और कोई भी ऐसी व्याख्या पर सभापति के साथ शामिल नहीं हो सकता है। अगर हम लोग सभापति को पद से हटाने की बात हो तो राज्यसभा के सभापति को पद से तभी हटाया जा सकता है जब उसे भारत के उपराष्ट्रपति के पद से हटा दिया जाए। अगर आप देखिए उपराष्ट्रपति के पद से ही हटा दिया जाता है तो वो राज्यसभा का भी सभापति नहीं रहेगा। और जब उपराष्ट्रपति को हटाने का संकल्प विचाराधीन हो तो वह सभापति के रूप में सदन की अध्यक्षता नहीं कर सकता है, हालांकि वह सदन में उपस्थित हो सकता है। अब आप देखिए जिस पर केस ही दायर है वो अपनी पैरवी कैसे कर सकता है और उसकी अध्यक्षता कैसे कर सकता है। तो जब उपराष्ट्रपति को हटाने का संकल्प विचाराधीन है और उस समय आप देखिए वह सभापति के रूप में सदन की अध्यक्षता नहीं करेगा, हालांकि वहां बैठ सकता है, उपस्थित हो सकता है। उपराष्ट्र उपराष्ट्रपति के संबंधित प्रावधान की बात करें तो उपराष्ट्रपति भारत का दूसरा सर्वोच्च संवैधानिक पद है। पहले पर आप देखते हैं कि राष्ट्रपति आता है और दूसरे पर उपराष्ट्रपति। वह पांच वर्ष के कार्यकाल के लिए कार्य करता है, लेकिन वह कार्यकाल की समाप्ति के बावजूद तब तक पद पर बना रहता है जब तक कि उत्तराधिकारी द्वारा पद ग्रहण नहीं कर लिया जाता है, यानी कि उसका उत्तराधिकारी नए उपराष्ट्रपति का चुनाव नहीं हो जाता है। और उपराष्ट्रपति भारत के राष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र दे सकता है, तो ये भी याद रखिएगा। कई बार वनडे एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन डायरेक्ट ही पूछ लेता है कि उपराष्ट्र भारत का उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे दे सकता है, तो भारत के राष्ट्रपति को।
और राष्ट्रपति की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि संविधान का अनुच्छेद बावन आपकी भारत की राष्ट्रपति की बात करता है और इसका चुनाव आपको मालूम होगा कि आपकी विधानसभा विधानसभा के सदस्य और राज्यसभा, लोकसभा के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा राष्ट्रपति का चुनाव होता है। द्रौपदी मुर्मू का चुनाव हुआ ना, देश की पहली आदिवासी राष्ट्रपति बनी है, दूसरी महिला राष्ट्रपति बनी है। पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी आप लोग नीचे बताइएगा। उपराष्ट्रपति को राज्य परिषद राज्यसभा के एक प्रस्ताव द्वारा पद से हटाया जा सकता है और जो उस समय उपस्थित सदस्यों के बहुमत से पारित होता है। साथ ही लोकसभा की सहमति आवश्यक होती है और इस प्रयोजन के लिए कम से कम चौदह दिनों का नोटिस दिए जाने के बाद ही इस आशय को कोई प्रस्ताव पेश किया जा सकता है। और उपराष्ट्रपति राज्यों की परिषद राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है और उसके पास कोई अन्य लाभ का पद नहीं होता है। किसके पास? उपराष्ट्रपति के पास। उपराष्ट्रपति बनने के लिए योग्यता क्या होनी चाहिए? तो भारत का नागरिक होना चाहिए, पैंतीस वर्ष की आयु पूरी होनी चाहिए, राज्यसभा के सदस्य के रूप में चुनाव के लिए योग्य होना चाहिए, राज्यसभा सदस्य नहीं होना है, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए योग्य होना चाहिए बस, ठीक है। केंद्र सरकार या किसी राज्य सरकार या किसी स्थानीय प्राधिकरण या किसी अन्य सार्वजनिक प्राधिकरण के अधीन लाभ का कोई पद धारण नहीं करना चाहिए उपराष्ट्रपति का अगर चुनाव आपको लड़ना है। निर्वाचक मंडल की बात करें तो भारत के संविधान के अनुच्छेद छियासठ के अनुसार उपराष्ट्रपति का चुनाव निर्वाचक मंडल के सदस्यों द्वारा किया जाता है। और इस निर्वाचक मंडल में कौन-कौन शामिल होता है? तो राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं, राज्यसभा के मनोनीत सदस्य होते हैं और लोकसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। इसमें विधानसभा के सदस्य भाग नहीं लेते, ये आप लोग याद रखिएगा। राष्ट्रपति के चुनाव में लेते हैं और राष्ट्रपति के चुनाव में निर्वाचित सदस्य ही केवल भाग लेते हैं, मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते हैं। लेकिन यहाँ अगर हम लोग उपराष्ट्रपति के बारे में देखें तो राज्यसभा के मनोनीत और निर्वाचित दोनों सदस्य भाग लेते हैं और लोकसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं, क्योंकि आप देखिए लोकसभा में अब मनोनीत भी तो नहीं होते हैं। चुनाव प्रक्रिया की बात करें तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद अड़सठ के अनुसार कार्यालय की समाप्ति के कारण हुई रिक्ति को भरने के लिए चुनाव निर्वर्तमान उपराष्ट्रपति का कार्यकाल समाप्त होने से पहले पूरा किया जाना चाहिए। राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति चुनाव अधिनियम उन्नीस सौ बावन तथा राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति चुनाव नियम उन्नीस सौ चौहत्तर के साथ संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौबीस के तहत उपराष्ट्रपति के कार्यालय के चुनाव के संचालन का अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण भारतीय निर्वाचन आयोग में निहित होता है। यानी कि कहने का मतलब है कि उपराष्ट्रपति हो, राष्ट्रपति हो, इन सब का चुनाव कौन करवाता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। और वो संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौबीस के तहत उसकी स्थापना की बात की गई है भारतीय निर्वाचन आयोग की। और आप देखेंगे पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में इसकी स्थापना हुई थी।
आप देखें नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। पहले मुख्य चुनाव आयुक्त हमारे सुकुमार सेन थे, वर्तमान में कौन है ये आप लोग बताइएगा। चुनाव के लिए अधिसूचना निर्वर्तमान उपराष्ट्रपति के कार्यकाल की समाप्ति के 60 दिन पूर्व या उसके बाद जारी की जाएगी। और चूंकि निर्वाचक मंडल में के सभी सदस्य संसद के दोनों सदनों के सदस्य होते हैं, इसलिए प्रत्येक संसद सदस्य के मत का मूल्य समान होता है। ठीक है, यहाँ कोई फर्क नहीं रहता है। चुनाव आयोग केंद्र सरकार के परामर्श से लोकसभा और राज्यसभा के महासचिव को बारी बारी से निर्वाचन अधिकारी और रिटर्निंग ऑफिसर के रूप में नियुक्त करता है और तदनुसार महासचिव लोकसभा को भारत के उपराष्ट्रपति के कार्य, का, कार्यालय के वर्तमान चुनाव के लिए निर्वाचन अधिकारी के रूप में नियुक्त किया जाएगा। और आयोग ने निर्वाचन, निर्वाचन अधिकारी की सहायता के लिए संसद भवन लोकसभा में सहायक निर्वाचन अधिकारी नियुक्त करने की भी निर्णय लिया है। और राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति चुनाव नियम 1974 के नियम 8 के अनुसार चुनाव के लिए मतदान संसद भवन में होगा। तो ये कहानी है आपकी उपराष्ट्रपति की, राज्यसभा की और राज्यसभा के सभापति की। ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। और राज्यसभा आप सभी जानते हैं कि स्थायी सदन है, इसका कभी आप देखिए खत्म नहीं होता है। इसका, इसमें ऐसा नहीं है कि भंग हो जाए आप देखिए फिर नए सिरे से पूरी राज्यसभा गठित हो, ये प्रक्रिया चलती रहती है, आते रहते हैं हटते रहते हैं, आते रहते हैं हटते रहते हैं। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा।